रोगाणाम शारदी माता, क्या आप जानते हैं कि भारत की षड ऋतुओं में से शरद ऋतु को रोगों की माता कहा गया? तो फिर इस ऋतु में रोगों से लड़ने की शक्ति यानी कि इम्यूनिटी हमें हमारी शक्तिशाली दुर्गा माता के सिवा और कौन दे सकता है? ये बात हम नहीं कह रहे हैं, ये तो हमारी संपूर्ण आयु को स्वस्थ रखने वाले आयु के विशिष्ट वेद यानी कि Ayurveda और कई तरह के पुराणों में बताया गया। जी हाँ, शरद ऋतु में पित्त दोष प्रकुपित होकर कई तरह के भयंकर रोग जैसे कि paralysis, blood pressure, heart attack की करने की संभावना को कई गुना बढ़ा देता है। इसीलिए तो पित्त दोष को शमन करने के लिए इस ऋतु के फेस्टिवल्स को ही हमारे Ayurveda के बुद्धिजीवी ऋषियों ने इस तरह से डिजाइन किया कि जाने अनजाने त्योहारों के बहाने हर व्यक्ति को सहज रूप में इम्यूनिटी मिलती रहे और वो स्वस्थ रहे। और आप तो जानते ही हैं कि इस वर्ल्ड पैंडेमिक में इस इम्यूनिटी की हमें किस कदर ज़रूरत है। इसीलिए उन्होंने शक्ति स्वरूपनी दुर्गा के नौ रूपों को संपूर्ण स्वास्थ्य देने वाली नौ तरह की जड़ी बूटियां, नौ दिन का पित्त शमन प्रसाद, नौ दिन की पित्त शमन चांदनी के सेवन की रात्रिचर्या, मन को रज और तम से बचाने के लिए कला, संगीत और नृत्य से कुछ ऐसे जोड़ दिया कि हमारी पूरी Navaratri फेस्टिवल को उन्होंने एक हेल्थ प्रोटेक्शन और प्रमोशन प्रोटोकॉल का फॉर्मेट दे दिया। तो हुआ ना हमारा धर्म ही विज्ञान। तो चलिए जानते हैं Navaratri के पीछे की स्वस्थ कहानी सुप्रसिद्ध Ayurveda आचार्य Vaidya Hitesh Jani की जुबानी। LokAyurved concept based Navaratri health series को हम आपके लिए पूरे नौ दिन प्रस्तुत करेंगे ऑल इंडिया रेडियो के आकाशवाणी परिक्रमा प्रोग्राम पर संक्षेप में साय साढ़े चार बजे विशेष रूप से, और उसी दिन डिटेल में LokAyurved YouTube चैनल पर रात्रि नौ से दस बजे। आशा है कि आप हमें ज़रूर सुनेंगे। For more details visit our website W W W dot Lokayurved dot com. We wish you healthy and happy Navaratri.